हाय फ्रेंड्स, मैं अभिषेक और अपने चैनल Abhishek Tutorials में आपका स्वागत करता हूं। जैसे pharmacy काउंसिल ऑफ इंडिया ने एक नया पोर्टल ओपन किया है StudentRegistration, तो आप उसके लिए registration के लिए जो ये स्टूडेंट पोर्टल है StudentRegistration, इस पर क्लिक करेंगे या मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से डायरेक्ट ओपन कर सकते हैं। तो इसको हम ओपन कर ले रहे हैं। तो हमारे सामने ये आ गया फार्म पहले फिल करने का, registration करने का। तो यहाँ पर हम अपनी ईमेल आईडी डालेंगे जो registration के समय, फिर यहाँ पर आठ अंकों का अपना कोई पासवर्ड डालेंगे जो आपको याद रहेगा। और फिर नीचे फिर वही कंफर्म पासवर्ड मांग रहा है, मतलब दोबारा डालने हैं। फिर आपको अपना पूरा नाम यहाँ डालना है और फिर इसके बाद यहाँ पर आपको अपनी मोबाइल नंबर डालनी है और यहाँ पर आपको नीचे ईमेल आईडी डालनी है जो आपने एडमिशन के समय दिया था। यहाँ पर रोल मांग रहा है, मतलब आप एक ही ऑप्शन यहाँ होगा रोल में केवल student का, तो आप यहाँ student सेलेक्ट कर देंगे। और फिर ऑर्गेनाइजेशन मांग रहा है, तो ऑर्गेनाइजेशन में आपको आपको अपना इंस्टीट्यूट सर्च करना है। तो हम शक्ति से हैं तो इसलिए हम अपना इंस्टीट्यूट सर्च कर ले रहे हैं। आपका जो होगा आप वो सर्च करके सेलेक्ट कर देंगे। तो हमने शक्ति कॉलेज ऑफ pharmacy दुल्हिनपुर बलरामपुर, ये हमारा कॉलेज है, तो हम इसको सिलेक्ट कर दे रहे हैं। और फिर इसके बाद नीचे आपको आएंगे तो यहाँ पर आपको स्टेट मांगेगा, तो स्टेट यूपी है हमारा, आपका जो होगा वो भरेंगे आप। और फिर डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट में आपको अपने गांव का पता डालना है, मतलब जहां आपका घर है उसको डालना है, ना कि कॉलेज का पता, आपको अपना एड्रेस डालना है। तो हम श्रावस्ती थे, श्रावस्ती डाल दे रहे हैं। यहाँ पर आप अपना विलेज का नाम डालेंगे जहाँ पर आपका घर है, तो हम अपना यहाँ घर का नाम फिल कर दे रहे हैं। और फिर नीचे आपको अपना एरिया पिन कोड डालना है जहाँ आपका घर है। फिर इसके बाद आपको registration ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो registration ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपके पास एक नोटिफिकेशन आएगा कि योर registration इज़ सक्सेसफुल। हमने पहले कर दिया है तो केवल आपको यहाँ बताने के लिए किया था, तो हम दोबारा नहीं कर सकते, दोबारा करेंगे तो बताएगा ये पहले से registration है। तो ये सब करने के बाद हम registration होने के बाद आपको उसी पर यहाँ पर एक होम बटन जो मैंने यहाँ बताया इस पर क्लिक करके लॉगिन करना है। तो यहाँ से जैसे होम करेंगे आप बैक आ जाएंगे, फिर ऊपर आपको एक लॉगिन ऑप्शन मिलेगा और फिर यहाँ पर आप अपनी ईमेल आईडी ही डालेंगे, क्योंकि आपने यूजर आईडी में अपनी ईमेल आईडी डाली थी, तो आप यहाँ पर अपनी यूजर आईडी और नीचे अपना पासवर्ड डाल डालेंगे। तो हम अपनी यूजर आईडी और ईमेल आईडी, यूजर आईडी और पासवर्ड फिल कर ले रहे हैं। इसके बाद लॉगिन बटन पर क्लिक करके लॉगिन कर ले रहे हैं।
तो जैसे कि हमारे आईडी लॉगिन हो चुकी है, तो यहाँ पर ऊपर लिखा है यूज़र मैनुअल। आप यूज़र मैनुअल को भी डाउनलोड करके देख सकते हैं कि कहाँ क्या भरना है क्या नहीं, और नहीं तो आपको हम चलो बताते हैं कि कहाँ कौन सा ऑप्शन बनना है। तो ये होम पेज है, फिर नीचे आपको उसी के नीचे मिलेगा स्टूडेंट प्रोफाइल, इस पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आप प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको मिलेगा पर्सनल डिटेल्स, इसको आपको ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर आपने जैसे ही आप डालेंगे तो यहाँ सबसे पहले आप आपको अपने इंस्टीट्यूट का नाम मिल जाएगा और आपने जो registration किया था वो registration का नाम, फिर आपको यहाँ पर अपना फादर नेम फिल करना है और फिर यहाँ पर आपको अपना जेंडर है वो सिलेक्ट कर देना है और यहाँ पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है। वो इसमें आप फिल नहीं कर सकते, ऑप्शन सेलेक्ट करके टिक कर सकते हैं। तो हमने फिल करके कर लिया है। फिर यहाँ पर आप अपनी कैटेगरी डालेंगे, जनरल, ओबीसी या एससी या एसटी। यहाँ ओबीसी के बजाय बीसी लिख दिया गया है तो वो आप ओबीसी समझ लीजिए। यहाँ आपकी आपकी राष्ट्रीयता पूछ रहा है तो यहाँ पर आपको इंडियन डालना है। अगर आप विदेश से हैं तो यहाँ आप अपनी राष्ट्रीयता विदेश के ही डालेंगे। फिर यहाँ पर आप अपना पुनः अपनी ईमेल आईडी डालेंगे और फिर यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर आप डालेंगे और फिर आपको यहाँ आइडेंटिटी भी देनी है कि आइडेंटिटी भी देनी है। तो इसमें आपको तीन ऑप्शन मिल रहे हैं, आधार कार्ड, राशन कार्ड या पैन कार्ड। तो हम यहाँ पर राशन कार्ड डाल दे रहे हैं, फिर उसका नंबर भी आपको यहाँ देना है। तो हमने आधार सेलेक्ट किया है और अपना आधार नंबर यहाँ हम फिल कर ले रहे हैं। फिल करने के बाद आपको यहाँ पर चूज़ फाइल, मतलब आपको आधार कार्ड अपलोड भी करनी है जो कि एक एम बी से कम हो। लिखा है maximum file maximum file size one M B, मतलब एक एम बी से आपकी फ़ाइल कम हो। तो आप यहाँ से चूज़ करके अपना आधार कार्ड की फ़ोटो कॉपी भी अपलोड करनी है तो आप यहाँ से चूज़ करके अपलोड कर सकते हैं। तो हमने एक एम बी से नीचे बना रखा है तो हम अपलोड कर दे रहे हैं। ये आधार कार्ड हमने अपलोड कर दिया। तो फिर आप इसके बाद नीचे जाएंगे थोड़ा तो आपको और ऑप्शन फिल करना है। जैसे यहाँ पर आप अपना एड्रेस डालेंगे तो हाउस नंबर जो आपका घर नंबर होगा वो डाल देना। हमारा हाउस नंबर नहीं है तो हम आ, नया लिख दे रहे हैं, या फिर आप कुछ भी लिख सकते हैं। और यहाँ पर हम अपना रोड डाल दे रहे हैं, मतलब या लोकेशन, और फिर आपको यहाँ लोकेलिटी डाल देनी है, लोकेलिटी डाल देनी है। और फिर यहाँ पर आपको स्टेट सेलेक्ट ही है, आप गलत है तो आप चेंज कर सकते हैं। फिर डिस्ट्रिक्ट भी सिलेक्ट है। फिर यहाँ पर आपको सब डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करनी है। तो श्रावस्ती में तीन सब्जेक्ट डिस्ट्रिक्ट हैं, विनगा, इकोना और जमुनाहा। तो आपकी जो सब डिस्ट्रिक्ट होगी वो आप यहाँ सेलेक्ट करके सेलेक्ट कर देंगे। फिर यहाँ पर आप अपना टाउन या सिटी का नाम डालेंगे, तो हम टाउन या सिटी का नाम फिल कर ले रहे हैं। उसके बाद नीचे आपको एक चूज़ फाइल एक ऑप्शन और मिलेगा। यहाँ पर आपको अपनी फ़ोटो अपलोड करनी है, वो भी आपकी एक एमबी से कम होनी चाहिए फ़ोटो। तो हम यहाँ अपनी फ़ोटो अपलोड कर दे रहे हैं। फ़ोटो अपलोड करने के बाद आप नीचे जाएंगे थोड़ा, तो यहाँ पर आपको सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको सबमिट पर क्लिक करना है। फिर आपके सामने एक नोटिफिकेशन कि योर फॉर्म इज़ सबमिटेड। तो ये सबमिट करने के बाद आपको सेकंड ऑप्शन भी अपनी प्रोफाइल में अपडेट करनी है, जो नीचे लिखा है चूज़ दिस कोर्स, इसको ओपन करेंगे आप।
तो ये वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, तो हम इस वीडियो को यहीं पर ख़त्म कर दे रहे हैं और बाकी इसका भी वीडियो मैं जल्दी आपको अपने चैनल पर उपलब्ध करा दूंगा। Thanks for watching this video.